लाइन्स इंटरनेशनल क्लब के संस्थापक मेलविन जोन्स की जैनती के उपलक्ष में लाइन्स क्लब ओफ जमशेटपुर भारत के द्वारत के द्वारा नई पहल की शुरुआत की गई जहां इनके द्वारा इवेस्ट को रिसाइकल करने की मुहीम शुरू की गई बता दें कि e-waste का मतलब खराब हुए electronic सामान और इन सामानों को आम तौर पर लोग जहां तहां फेक देते हैं जिससे हमारा पर्यावरण दूशित होता है भारत देश की बात करें तो 82 प्रतिशत e-waste केवल खराब मोबाईल और खराब कम्प्यूटर से होता है ऐसे में लाइन्स क्लब ओफ जमशेदपूर भारत ने क्लब की संस्थापक की जैनती के मौके पर केक काट कर एक दूसरे को बधाई दी साथ ही e-waste के खतरे को दूर करने हे तू मुहिम की शुरुआत की इनके द्वारा अलग-अलग कलेक्शन सेंटर बनाए गये हैं जहां तमाम e-waste को एकठा किया जाएगा जिसके बाद उसे रिसाइकल किया जाएगा और जिनके द्वारा e-waste प्रदान किया गया है उनके नाम से पौधरोपन किया जाएगा ताकि हमारी पृत्वी का पर्यावरन सनरक्षित हो सके जो किसी काम के नहीं है जिसका कोई वैल्यू नहीं हम लोग फेक देते हैं और उसे पॉइजनेस गैसे यह सब चीज का जो एमिशन होता है उसको बचाव के लिए और अर्थ का जो रिसोर्सेज है उसको बचाना है इसको रिसाइकल करने के लिए हम लोग यह इवेस्ट इस नए साल में भी हमारा साथ होगा दिलों में वही विश्वास होगा है हमारा वादा अब बनाएं इंडिया को मजबूत ज्यादा विश्यू आल अब वेरी वेरी हापी न्यूयर्ट दिल्ली पब्लिक स्कूल अड्मिशन गोइंग ओन आर्टेवी से भी एड्मिशन जारी है सिसे टीवी से लैंस क्लास्रोम अत्यादरिक लाइबरेरी और लैब की रवस्था योग की शिक्षक, म्यूजिक टीचर समारेंगे आपके बच्चों का पविश्य गल्स वाइस के लिए हॉस्टल आरोग जरीये बेजल समेथ तमाम और भूद सुविथा तो जल्द कराएं अपने बच्चों का अड्मिशन दिल्ली पब्लिक स्कूल